हेलो फ्रेंड्स, मेरे चैनल Hope with Nidhi में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आज की जो रेसिपी है, बना तो सभी लेते हैं और खाते तो ज़रूर हैं सभी, लेकिन आज जो मैं आपके साथ तरीका शेयर करूँगी dahi bade बनाने का, उससे क्या होगा, dahi bade एकदम सॉफ्ट बन के तैयार होंगे, फूले फूले, आपको उन्हें घंटे जो है भिगोने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, साथ में उन्हें पानी में भी निचोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि बहुत लोग होते हैं dahi bade जो है सॉफ्ट करने के लिए क्या करते हैं, पानी में उसको डिप करते हैं। तो आज मेरा तरीका कैसा है, आप वीडियो देखिए और कमेंट करना मत भूलिएगा। साथ ही आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है, अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ मैंने ये उड़द की दाल को मैंने रात भर पानी में भिगोया था, उसके बाद मैंने इसको वॉश कर लिया है। छिलके वाली दाल थी इसलिए वॉश करना पड़ा। अगर आप धुली उड़द का यूज़ करते हैं तो आपको वॉश तो करना पड़ेगा, लेकिन वो छिलका उतारने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो छिलका उतारने के बाद हम क्या करेंगे, धुल के और फिर इसको हम एक ग्राइंडिंग जार में ऐड करके थोड़ा सा पानी ऐड करके इसका हम पेस्ट तैयार करेंगे, बिल्कुल इस तरीके से। तो यहाँ देखिए पूरा हंड्रेड परसेंट फाइन पेस्ट नहीं तैयार करना है, हमें क्या करना है, थोड़ा सा हमें दरदरा रखना है, बहुत ही हल्का दरदरा रखना है। मतलब ये नहीं कि मैंने कह दिया तो आप पूरी खड़ी उड़द रख दे और कह दे Nidhi ने तो दरदरा कहा था। उसके बाद हम दाल को रखेंगे साइड पे। और ये है दही, आप देख सकते हैं ठंडियों में भी कितना अच्छा दही, गाढ़ा दही जम के तैयार हुआ है। तो मैंने ये दही कैसे जमाया है इसका वीडियो आप देख सकते हैं मेरे चैनल पे, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी, आई बटन में और वीडियो के एंड में भी, जिससे आप इस तरीके का गाढ़ा थक्केदार दही जमा सकते हैं। तो दही हम क्या करेंगे, ग्राइंडिंग जार में ऐड करेंगे और उसके बाद हम क्या करेंगे, थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे, क्योंकि जितना हम अगर ज़्यादा पानी ऐड कर देंगे दही पतला बनेगा, फिर dahi bade में अगर दही अच्छा नहीं हुआ तो मज़ा नहीं आती है। और थोड़ा सा हम इसमें नमक ऐड करेंगे, नमक सादा नमक ऐड किया है और थोड़ा सा हम इसमें काला नमक ऐड करेंगे, लगभग आधा चम्मच। और अब हम क्या करेंगे, इसको एक बार मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इस तरीके से। तो हमें ध्यान रखने वाली बात ये है कि जब भी हम दही को फेंटे, मिक्सी चलाएं तो हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं चलानी है, मुश्किल से 30 सेकंड बस मिक्सी चला करके बंद कर देनी है, जिससे क्या होगा, दही बिल्कुल पतला नहीं होगा। अब हमने इसको एक बाउल में ट्रांसफ़र कर लिया है और उस दही रखेंगे साइड पे हम। और अब ये जो हमने दाल उड़द की हमने धुली हुई थी, पीसी हुई थी, उसके बाद उसमें हम कुछ मसाले ऐड करेंगे। तो यहाँ सबसे पहले हम हींग ऐड करेंगे चुटकी भर, उसके बाद थोड़ा सा नमक। नमक हमें ध्यान रखना है कि दो तरीके का नमक हमने दही में भी ऐड किया है, तो हम ज़्यादा नमक ना डालें, थोड़ा ही नमक रखना है। उसके बाद हम थोड़ा सा लाल मिर्च पाउडर ऐड कर देंगे इस तरीके से, लगभग एक चौथाई चम्मच या आधा चम्मच।
और क्योंकि हम जो मिर्च है वो हम दही में भी ऐड करेंगे तो एक चौथाई चम्मच ही हम यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर ऐड करेंगे। उसके बाद हम इसको रख देंगे अच्छे से सेट होने के लिए साइड पे। और ये जो दही हमने फेंटा हुआ था, चलिए इसमें भी कुछ मसाले ऐड कर लिए जाएँ, जो कि सबके dahi bade से हमारे dahi bade को कुछ अलग टेस्ट देगा। तो हमने थोड़ा सा यहाँ पे लाल मिर्च का पाउडर ऐड किया है। और उसके बाद ये है कसूरी मेथी। कसूरी मेथी हलवाई लोग भी यूज़ करते हैं और एक अच्छे से टेस्ट फ्लेवर के लिए आप इसका यूज़ ज़रूर करें। तो इसको हमने हल्के से तवे पर रोस्ट करके और इसको हथेलियों से मसल करके ऐसे ऐड किया है। इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है dahi bade में। और ये है भुने हुए जीरे का पाउडर। तो लगभग आधा चम्मच आप भुने हुए जी, भुने हुए जीरे का पाउडर ऐड कर लें। और इस, ये तो बिल ज़रूर ऐड किया करें। और ये है काली मिर्च का पाउडर एक चौथाई चम्मच। इन सब का जो फ्लेवर है दही में बहुत अच्छा आता है, जैसे भुने हुए जीरे, काली मिर्च और काले नमक का। तो ये तो आप चीज़ें ज़रूर ऐड किया करें। अब हमने इनको मिक्स कर लिया है, दही हमारा बन के तैयार हो चुका है। अब इधर हम क्या करेंगे, गैस पे रखेंगे कढ़ाई, गैस ऑन करके उसमें हम सरसों का तेल ऐड करेंगे। अगर आप रिफाइंड तेल यूज़ करते हैं तो रिफाइंड ऑयल यूज़ कर लें। मैं क्या कर रही हूँ, सरसों का तेल यूज़ कर रही हूँ। जब तक तेल गर्म होगा, इधर अब हम दाल की फिटाई कर लेंगे अच्छे से, क्योंकि यही जो प्रोसेस है dahi bade को सॉफ्ट बनाता है। क्योंकि हम यहाँ पे dahi bade में किसी भी प्रकार का कोई सोडा, इनो, ये सब कोई चीज़ नहीं ऐड कर रहे हैं, तो हम इसको अच्छे से फेंट लें। दो से तीन मिनट तक आप लगातार फेंटने के बाद एक बार इसको देखिए हमने पानी में डाल के चेक किया है, तो ये जो दाल है ऊपर ही तैर रही है, तो इसका मतलब ये हुआ कि ये दाल अच्छे से फेंट चुकी है। दाल इतनी सॉफ्ट हो गई है जैसे रुई होती है ना कॉटन, बिल्कुल उसी तरीके से। अब जो ट्रिक मैं बनाने बनाने dahi bade बनाने में ट्रिक यूज़ कर रही हूँ वो आप देखिए, हाथों को गीला करके, मैंने उंगलियों को गीला करके और इसमें थोड़ा सा ये जो मिक्सचर है दाल का ये लिया है और बस ऐसे हल्का सा देखिए उलट पलट के और एक बीच में होल कर दूंगी। तो फ्रेंड्स दाल थोड़ा सा गीली है, इसी से dahi bade सॉफ्ट बनते हैं और ये हमने तेल में इसको डाल दिया है। तो ध्यान रखना है कैसे हम तेल में डालेंगे, क्योंकि दाल जो है वो ज़्यादा गीली है। क्योंकि अगर हम दाल को गीली नहीं करेंगे, लोग क्या करते हैं dahi bade बनाते हैं, दाल को टाइट रखते हैं तो फिर वो अच्छे से जो है सॉफ्ट नहीं होते हैं। तो पानी की सहायता से हम इसको क्या करेंगे, फिसला के और फिर हम इसमें बनाएंगे और साथ में तेल में भी डालेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से बहुत ही आसान है, बस हथेलियों में थोड़ा सा, सॉरी उंगलियों में पानी लगा के और ऐसे देखिए हम डाल देंगे। इस तरीके से हमने इसको डाल दिया है और बस थोड़ी देर हम इसको बिल्कुल टच नहीं करेंगे। तो इसी तरीके से हम जो बाकी के बड़े हैं वो हम ऐसे तेल में डाल के सेक लेंगे। तो फ्रेंड जितनी कैपेसिटी हो कढ़ाई की या बर्तन की, उतने dahi bade इसमें सॉरी इसमें फ्राई के लिए डालें। तो यहाँ देखिए मैंने इस तरीके से इतने बड़े डाले हैं और एक से डेढ़ मिनट बाद ही हम इन्हें टच करेंगे। तो कोशिश करें आप स्टार्टिंग में जो है चम्मच का यूज़ कर लें, चम्मच वही जिससे हम लोग खाना खाते हैं, क्योंकि इससे क्या होगा दूसरे बड़े में टच नहीं होगा चम्मच, तो फिर उनमें कट या वगैरह का कोई निशान नहीं लगेगा, तो आसानी से पलट जाएंगे। तो यहाँ देखिए हमने क्या किया है, बड़ों को हमने पलट लिया है और इस तरफ भी हम फ्राई कर लेंगे। गैस की फ्लेम है वो बिल्कुल लो टू मीडियम होनी चाहिए, क्योंकि ऐसा ना हो कि dahi bade अंदर से कच्चे हो जाएं बड़े और फिर बाहर से क्रिस्पी हो जाएं। जब हम लोग इसकी पकौड़ी वगैरह बनाते हैं तो बाहर से भी क्रिस्पी रखते हैं। तो एक लेयर देखिए, एक बैच मैंने निकाल लिया है और दूसरा बैच भी मैंने इसमें कढ़ाई में ऐड कर दिया है। तो इसी तरीके से आप सारे बड़ों को फ्राई कर लें। बहुत ज़्यादा बाहर से क्रिस्पी नहीं करेंगे क्योंकि हमें इन्हें बड़े में सॉरी दही में ऐड करना है। तो इनको भी मैंने जो दूसरा बैच है उसको भी हमने यहाँ पे निकाल लिया है, आप देख सकते हैं। तो फ्रेंड्स अंदर से ये अच्छे से सिके, इसका आपको ध्यान रखना है, गैस की फ्लेम लो रखनी है। जब थोड़े ठंडे हो जाएँ पाँच से छः मिनट के बाद तब हम इसको दही में ऐड करेंगे। अदरवाइज़ दही के जो फटने के चांसेस रहते हैं। थोड़ा सा पाँच छः मिनट आप इनको रखें बड़ों को बाहर, उसके बाद हम दही में ऐड कर देंगे और ऐसे चम्मच से हल्का सा ऐसे प्रेस कर देंगे और थोड़ी देर हम इन्हें ढक के रख देंगे। dahi bade खाने के लिए तैयार हैं। तो ये देखिए पाँच से दस मिनट बाद आप दही बड़ों को देख सकते हैं कितना बढ़िया दही बड़ा फूला फूला बना है। अच्छे से जब इनमें दही जाएगा अंदर तो ये और भी फूल जाते हैं। तो इस तरीके से आप सुपर सॉफ्ट dahi bade बना सकते हैं। दही बड़ों के टेस्ट में कोई भी कमी नहीं होगी, इसकी गारंटी मैं आपको देती हूँ। तो एक बार मेरे बताए हुए तरीके से dahi bade ट्राई कीजिए। कोई भी क्वेश्चन हो, कोई भी सजेशन हो, आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए। तो इस मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। अपना कीमती समय देने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching.